कि नम्सकर साथियों में राजवीर राजवीर गोर्ट फार्म जेपुर के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं अमिनन्दन करता हूं साथियों आजम सापके सामने एक बार फिरो पस्थे तुए हैं एक नई वीडियो एक नई जानकारी के साथ मैं ये ऋसके बारे में हम पूरी डिटल से बात करेंगे सातियों पहले तो मैं आपको बता दूँ कि बक्रों को सर्सों का तेल कब देना चाहे है इसके कौन से सीजोन में देने से ज़्यादा होता है उसके बारे में अगर आप बक्रे कुर्बाने के लिए या फिर बेचन सेल करने के लिए बक्रे पाल रहे हैं तो आपको जब आप बक्रे सेल करो उससे एक मैने पहले से आपको सर्सों का बक्रों को सर्सों का तेल देना स्टार्ट करना चाहिए सरसों का तेल एक दिन चोड़ के एक दिन देना चीए बकरे के बोड़ी वेट के इसाब से देना चीए अगर आपका बकरा पचास से 80 किलो वेट का है तो उसे 20 अमेल के लगबग देना चीए उस से क्या है उसके अंदर बोडि वेट के अंदर सर जाएगा तो उसके पूरा काम करेगा उसके बोडि के अंदर, this लिए बोडि वेट जरूरी है अगर हम बकरों को उसके बोड़ी वेट से जादा या कम तेल देते हैं तो उसके लिए नुक्षान दाएक हो सकता है बकरों को सरसो को तेल देने से उसके सरीर की साइनिंग कलर का एफेक्ट परता है जो कि बहुत बहतरिन हो जाता है इसके अलाव उसके अंदर चर्वी का विकास होता है जो कि बहुत अच्छी अच्छा वेट ग्रो कर पाते हैं इसलिए हम आपको सिधे लाइव और प्रैक्टिकल बताएंगे कि किस तरह से बकरे को सरसो का तेल देना चाहिए हम अभी अपने सिधे फार में चलते हैं सबसे पहले हम काटोरी के अंदर हड़ किसी तोड़े हड़ी लेंगे क्योंकि हड़ी के अंदर पूरे इम्मिनिटी से पूरे गुण मौशुद होते हैं जो कि बकरे को लब बीमारियों से लड़ने के लिए बहुत बड़ा ताकत प होता है अब इसको दोनों को मिक्स मिला लेंगे मिलाने के बाद में बारी बारी से खमक आ जाती है इसके नो के वेट में घ्रो ने से स्रीज में बढ़ती हैं साथ ही साथ अगर हमारे बच्चे बक्रियां अगर बिमार होते हैं आपके बार बार तो बिमार नहीं होंगी इनसे उसकी स्रीज में यहां अगर आपके बक्रे का बिल्कुल भींनी होता है तो भी हम सर्सों का यत्यर पर ही सामने से निपिलाइगे और सामने से ड्रणूंज जा रहता है है इसको साइड से पिलाना है साइड से तो हो जाती है आराम से पिले इस तरह से जैन साते हूं नौसकाः